हेलो फ्रेंड, kitchen tadka में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपने बेसन के सेव तो आलू के सेव, आलू की भुजिया तो कई बार खाई होगी। आज मैं आपको टमाटर के ऐसे भुजिया बताना बताऊंगी जो कि बनाने में तो इतनी आसान है और खाने में इतनी टेस्टी होगी, फिर आप आगे से यही टमाटरी सेव बनाना पसंद करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट लिखना ना भूलें। इन सेवों को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पेस्ट बनाते हैं। इसके लिए मैंने 2 टमाटर लिए हैं, ये देसी टमाटर हैं, बिल्कुल लाल टमाटर का यूज़ कीजिएगा क्योंकि देसी टमाटर थोड़े खट्टे होते हैं, इससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। टमाटर को हम रफली चॉप करके ग्राइंडर जार में डाल देंगे। और ये देखिए, मैंने दोनों टमाटर का ऊपर का डंठल निकाल के दोनों को रफली चॉप करके ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है। अब मैंने ये 20 से 25 लहसुन की कलियां ली हैं। फ्रेंड्स, इस सेव में लहसुन का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधा चम्मच हींग डाल देंगे। हींग में थोड़ी मोटी मोटी गांठें होती हैं, इसलिए इसी के साथ ग्राइंड कर लेंगे, क्योंकि जब भी हम बेसन की कोई चीज़ बनाते हैं डाइजेशन के लिए हमें हींग डालना बहुत ज़रूरी होता है। और सभी चीज़ों को मैंने बिल्कुल महीन पीस लिया है। अब इसको हम एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फ्रेंड्स, इन टमाटर के पेस्ट को आप बिना पानी के ही पीसिएगा, बिल्कुल भी पानी का यूज़ मत कीजिएगा। अब इसमें मैंने 2 कटोरी महीन वाला बेसन लिया है, ये इसमें डाल देंगे। बेसन को मैंने पहले ही छान लिया था। इसमें 1/4 चम्मच Haldi Powder, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अगर आप इसमें अजवाइन डालना चाहते हैं तो अजवाइन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें लहसुन का यूज़ किया है, इसलिए दोनों का फ्लेवर ज़्यादा मैच नहीं करता है, इसलिए मैंने केवल एक ही चीज़ को डाला है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो अजवाइन का यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने 2 चम्मच इसमें oil डाल दिया है। इससे हमारी भुजिया बहुत क्रिस्पी और बिल्कुल सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बनती है।
और अभी हम इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे। पहले हम इसे टमाटर के ही पानी से इसे ये अच्छी तरीके से गूँथ लेंगे। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। और ये देखिए, डो बनना शुरू हो गया है।
अब इसमें मैं थोड़ा सा मैंने मिक्सी के जार में जिसमें मैंने टमाटर पीसा था उसी में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, लेकिन मात्र 1-2 चम्मच पानी की ही हमें ज़रूरत पड़ी है। अच्छे से हम बेसन को गूँथ लेंगे, ना ही ज़्यादा ढीला और ना ही ज़्यादा टाइट गूँथना है। हाथों को धोकर बेसन को अच्छी तरीके से गूँथ लीजिए। आप बेसन को जितने अच्छे से गूँथेंगे आपका सेव उतने ही अच्छे क्रिस्पी और हल्के हल्के बनेंगे। अब इसको में मैंने 1/4 से भी कम 1 पिंच के करीब बेकिंग सोडा डाल दिया है। वो इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए इसे 5-10 मिनट के लिए ऐसे ही फेंट लेंगे ताकि बेसन में अच्छे से एयर भर जाए और बेसन खूब हल्का हो जाए। जैसे जैसे आप बेसन को फेंटते जाएंगे बेसन आपका हल्का पड़ता जाएगा। और ये देखिए मैंने इसे 5 मिनट खूब अच्छे से फेंट लिया है। अब इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक हम एक छोटा सा काम करते हैं। मैंने ये सेव बनाने वाली मशीन ली है। आप चाहे तो हाथ पतली वाली जाली लगा दी है क्योंकि आज हम अपनी भुजिया बिल्कुल महीन वाली जाली से बनाएंगे।
मैंने इसमें एकदम
अगर आप मोटे वाले सेव बनाना चाहते हैं तो मोटी वाली जाली लगा लीजिए। जाली को अच्छे से हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे और मशीन को भी हमें खूब अच्छी तरीके से चारों तरफ ऑयल लगाकर ग्रीस कर देना है। सारी मशीन को हमने अच्छे से ऑयल लगाकर ग्रीस कर दिया है। इसके हत्थे पे भी हम ऑयल लगा देंगे। अब मशीन के अंदर जाली को फिट कर देंगे और 15 मिनट हो गए हैं। बेसन भी हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब बेसन में से हम एक छोटा सा पोर्शन ले लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपका बेसन ज़्यादा चिपक रहा हो तो हाथों पर थोड़ा सा पानी लगा लीजिए, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और इसकी एक छोटी सी चिकनी सी हम लोई बना लेंगे और इसे मशीन में डाल देंगे। मशीन के ऊपर का ढक्कन लगा देंगे। और ये लीजिए हमारी मशीन अच्छे से तैयार हो गई है। इधर मैंने कढ़ाई में ऑयल गर्म होने रख दिया था। फ्रेंड्स, भुजिया वैसे तो सरसों के तेल में ही बहुत अच्छी बनती है, लेकिन अगर आप कोई और कुकिंग या ऑयल यूज़ करते हैं तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अब मशीन को गोल गोल घुमाकर हम अपनी भुजिया को डाल देंगे। और ये देखिए कितने आराम से हमारे सेव निकल कर बाहर आ रहे हैं। एक बार में जितनी भुजिया आ जाएगी उतनी ही हम घुमा देंगे।
इस समय गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर दीजिएगा ताकि हमारे सेव अंदर तक अच्छे से सिक जाएं। और ये देखिए एक बार की मशीन के पूरे सेव मेरे ऑयल में आ गए हैं। अब ऑयल को एक तरफ से पलट देंगे और ये देखिए कितने अच्छे से सिक रहे हैं। गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम कर दिया है ताकि ये अंदर तक खूब अच्छे से सिक जाएं। इन्हें सिकने में मात्र 2 से 3 मिनट तक लगते हैं। जब आपके सेव बिल्कुल कढ़ाई के ऊपर आने लगे तो समझ लीजिए ये सिक गए हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से हमारी भुजिया सिक कर बाहर आ गई है। एक साथ पूरा गुच्छा बाहर निकल आया है। इसे निकाल कर बाहर कर लेंगे और फिर इसी तरीके से हम मशीन को फिर खोलेंगे और इसमें हम फिर से बेसन का मिक्सचर डाल देंगे और मशीन को फिर से बंद कर देंगे। और फिर उसी ऑयल में हम मशीन को अच्छी से चारों तरफ घुमाकर इसके सेव तोड़ देंगे। और ये देखिए कितने फटाफट हमारे सेव बनकर तैयार हो गए हैं। इस तरीके से आप 1 से 2 किलो बेसन भी तोड़ लेंगे और आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने कहाँ भुजिया बना ली। और टेस्ट में तो फ्रेंड्स विश्वास मानिए ये भुजिया इतनी अच्छी टेस्टी बनती है कि आप एक बार बनाएंगे तो फिर बार बार इसी तरीके की भुजिया बनाना पसंद करेंगे। और ये देखिए मैंने एक कितने अच्छे से सेव बनाकर तैयार कर लिए हैं। सारे सेव हमारे ऐसे ही निकलकर बाहर आ रहे हैं। इसमें आपको किसी भी तरीके का मसाला डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये इतने फ्लेवरफुल हैं कि आप एक बार इसी तरीके से इसे बनाइए। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाले का यूज़ मत कीजिए। ये ऐसे ही खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार बनाएंगे तो बार बार खाते रह जाएंगे, आपका हाथ रुकेगा ही नहीं। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और देखिए कितने क्रिस्पी बने हुए हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट लिखना ना भूलें।